दोस्तों, मानसून आ चुका है और मानसून के आते ही आप और मैं, हम सभी लोग अपने बालों की प्रॉब्लम से दो चार होना शुरू हो देते हैं। बालों का झड़ना, बालों का ड्राई होना, बालों का फ्रीजी होना, बालों में फंगस का पैदा होना और बहुत सारे ऐसे इश्यूज जो हमारे बारिशों की सीज़न में बढ़ जाते हैं। तो ये एक ऐसा समय होता है जब हमें अपने बालों की केयर करने के लिए थोड़ी सी ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत होती है और अटेंशन के साथ साथ आपको ज़रूरत होती है सही प्रोडक्ट्स की भी, ताकि आपके बालों को जो मौसम की वजह से प्रॉब्लम्स हो रही हैं उन प्रॉब्लम्स को निग्लेक्ट किया जा सके, अवॉइड किया जा सके। लेकिन ऐसा तभी होगा जब आप मौसम के चेंज होने के साथ साथ अपने हेयर के रूटीन में भी चेंजेस लेकर के आएंगे। सो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कुछ ऐसी नेचुरल टिप्स के बारे में जिन्हें अगर आप इस बारिश के सीजन में इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि इस बारिश के सीजन में आपको कोई भी हेयर प्रॉब्लम नहीं हो रही है, और अगर हो भी रही है तो पिछले कुछ सालों के कंपैरिजन में बहुत कम हो रही है, क्योंकि ये टिप्स बहुत ज़्यादा प्रूवन है, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स पे मैंने इन्हें ट्राई किया है। सो देर किस बात की है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। मेक श्योर कि वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना ना भूलें। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं skin care, hair care, health care, personality development और हीलिंग से जुड़े टॉपिक्स के बारे में। इस चैनल पर अपलोड होने वाले हर एक वीडियो पर आपका बहुत सारा प्यार आ रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, मानसून एक ऐसा सीज़न होता है जो हम सबको पसंद होता है। शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिसे बारिश का मौसम शायद पसंद ना हो, लेकिन यही बारिश का मौसम हमारे शरीर में बहुत सारे बदलाव लेकर आता है, हमारे वातावरण में बहुत सारे बदलाव लाता है, जिसकी वजह से हमारे बालों पर उसका सीधा सा असर दिखाई देना शुरू हो जाता है और हमारे बालों में बहुत सारी समस्याएं आना शुरू हो जाती हैं। पहली जो समस्या आती है वो आती है बारिश के पानी से। बारिश में भीगना आपको, मुझे, हम सबको पसंद होता है, लेकिन बारिश में भीगने के बाद हमारे बालों का जो ड्राइनेस का लेवल है वो इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि जिसे कंट्रोल कर पाना मुश्किल हो जाता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे जो बाल होते हैं उनका पीएच होता है 5.5, जबकि हमारा जो बारिश का पानी है वो होता है न्यूट्रल, मतलब उसका पीएच होता है 7। तो 1.5% से मतलब कि 1.5 लेवल जो पीएच का हमारे बालों में बढ़ जाता है, उसकी वजह से हमारे बालों में ड्राइनेस आने लगती है, हमारे बालों में फ्रीजीनेस आना शुरू हो जाती है। तो सबसे पहला जो टिप आपको ध्यान रखना है वो ये कि आप आराम से बारिश में नहाइए, बारिश में भीगिए, लेकिन नहाने के तुरंत बाद आपको अपने घर पर आकर के साफ पानी से अपने बालों को धो लेना है, ताकि आपके बाल में जो बारिश का पानी है वो जमा ना रह सके।
जैसे ही आप अपने बालों से बारिश के पानी को निकाल देंगे तो आपके बालों का पीएच वापस से नॉर्मल हो जाता है, जिसकी वजह से आपके बालों को बहुत ज़्यादा मदद मिलती है उन्हें फ्रीजीनेस को कम करने के लिए, डिहाइड्रेशन को कम करने के लिए। और ऐसे समय पर अगर आप एक परफेक्ट SHAMPOO का इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपका जो प्रॉब्लम है वो 100% खत्म हो जाता है। और इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आपको एक ऐसा SHAMPOO इस्तेमाल करना चाहिए जो कि आपके बाल के पीएच को मेंटेन करने के साथ साथ आपके बाल के अंदर केराटिन प्रोटीन को भी रिप्लेस करे, ताकि बारिश के मौसम में जो ड्राइनेस हो रही है, जो फ्रीजीनेस हो रही है, उसे अवॉइड किया जा सके। और इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आपको डर्मा साइंस के एडवांस रिपेयर SHAMPOO का इस्तेमाल करना चाहिए। डर्मा साइंस का जो ये एडवांस रिपेयर SHAMPOO है ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, क्योंकि ये आपके बालों के अंदर पीएच को मेंटेन करता है। पीएच को बैलेंस करने के साथ साथ ये आपके बालों के अंदर केराटिन प्रोटीन को रिप्लेस करता है, जो केराटिन प्रोटीन बारिश की वजह से हमारे बालों से कहीं ना कहीं पर ड्रिप ऑफ हो चुका था। तो जैसे ही आप केराटिन प्रोटीन को रिप्लेस करेंगे, आपका बाल वापस से जैसा बाकी मौसमों में हेल्दी रहता है बिल्कुल वैसा ही बारिश में भी रहेगा। ये सल्फेट फ्री है, पैराबेन फ्री है, ताकि आपके बालों को सिर्फ हेल्दीनेस मिले, ना कि उन्हें डैमेज किया जाए। सो मेक श्योर कि मेरे कहने से एक बार इसे जरूर ट्राई करें। डर्मा साइंस का ये एडवांस रिपेयर SHAMPOO आपको अवेलेबल हो जाता है Amazon, Flipkart और मीशो पर। मैं इसे परचेज करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से जाकर के आप इसे जरूर ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों दूसरे टिप पर चलते हैं। तो दूसरी चीज आती है, हमें बारिश के सीजन में अपने बालों के अंदर ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बारिश के सीजन के अंदर जब भी हम ऑयलिंग करते हैं तो उसकी वजह से हमारे जो बाल होते हैं वो और ज़्यादा चिपचिपे हो जाते हैं। और जब हम उस ऑयल को निकालने के लिए अपना SHAMPOO का इस्तेमाल करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन करना पड़ता है और उस फ्रिक्शन की वजह से हमारे बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, हेयर फॉल होना शुरू हो जाता है। सो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम ऑयलिंग ना करें। ऑयल की जगह पर हम टोनर का इस्तेमाल करें और टोनर आप बहुत आसानी से घर में बना सकते हैं। ये टोनर मैंने अपने क्लिनिक में ही बनाया है, बहुत सारे पेशेंट्स को दिया है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। सो बारिश में इसे आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसे बनाने के लिए मैंने सिर्फ 3 ही इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया है। मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है, उस बर्तन के अंदर मैंने डाला है एक ग्लास पानी और इस एक ग्लास पानी के अंदर मैंने मिलाया है पहला इंग्रेडिएंट जो कि है हिबिस्कस पाउडर। हिबिस्कस मतलब कि गुड़हल के फूलों का पाउडर मैंने यहाँ पर मिलाया है 2 चम्मच। गुड़हल के फूलों के अंदर कुछ ऐसे नेचुरल एंजाइम्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा मदद करते हैं हमारे बाल की इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए और वेदर का जो साइड इफेक्ट हमारे बालों पर आता है उसे रिड्यूस करने के लिए। क्योंकि बहुत बार हमारे घर में जब ये अवेलेबल नहीं होता तो हम इसे रिप्लेस कर देते हैं, हम इसे स्किप कर जाते हैं। लेकिन अगर बारिश में आप अपने बालों को हेल्दी बनाना चाहते हैं सो मेक श्योर कि हिबिस्कस फ्लावर पाउडर का इस्तेमाल आप ज़रूर करें। दूसरा इंग्रेडिएंट जो दोस्तों मैंने यहाँ पर लिया है वो है लगभग 10 से 12 ग्राम के आसपास सूखा आंवला।
सूखा आंवला जो है उसके अंदर विटामिन सी होने के साथ साथ नेचुरली फाइबरस प्रोटीन होता है और ये फाइबरस प्रोटीन जब हमारे बाल के ऊपर लगता है तो ये हमारे बाल को बहुत ज़्यादा ताकत देता है, हमारे फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है, जिसकी वजह से हमारे फॉलिकल्स में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है और जैसे ही ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा उसकी वजह से हमारे बालों की जो फॉलिकल्स हैं उन्हें न्यूट्रिशन मिलना शुरू हो जाता है। सो आंवला जो है वो तो वैसे भी बहुत ज़्यादा बेहतर माना गया है आयुर्वेद के अंदर, उसे रसायन की उपाधि भी दी गई है। मतलब कि ये एक ऐसी चीज़ है जो कि किसी भी बूढ़े व्यक्ति को वापस से जवान बनाने की ताकत रखता है। सो मेक श्योर कि आंवला ज़रूर यहाँ पर इस्तेमाल करें, लगभग 10 से 12 ग्राम। और तीसरा जो इंग्रेडिएंट दोस्तों मैंने यहाँ पर डाला है वो है दाना मेथी, जिसे फेनुग्रीक सीड्स या मेथी दाना भी कहा जाता है। 10 से 12 ग्राम के आसपास ही मैंने यहाँ पर दाना मेथी का इस्तेमाल किया है। अब इसे मुझे तब तक उबालना है जब तक कि ये आधा नहीं रह जाता है। जब पानी आपका एक ग्लास की जगह पर आधा ग्लास रह जाए तो अब आपको इसे गैस से उतार लेना है और इसे ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद आप इसे छान लीजिए और छानने के बाद मेरी तरह एक बॉटल में भर लीजिए और आपका ये स्कैल्प टोनर बनकर के तैयार है। इस स्कैल्प टोनर को हफ्ते में 2 बार या 3 बार कॉटन की मदद से अपने बालों की जड़ों में रात को लगा करके सो जाइए और सुबह उठ करके पहले प्लेन पानी से अपने बालों को वॉश कीजिए और उसके बाद टर्मा साइंस का ये एडवांस रिपेयर सॉल्यूशन जो SHAMPOO है इसे इस्तेमाल करके अपने बालों को वॉश कर लीजिए। आप देखेंगे कि आपके बाल आपको बहुत सारा thank you बोल रहे हैं, क्योंकि आपने अपने बालों को वो न्यूट्रिशंस दे दिए, आपने अपने बालों को वो सारी चीज़ें दे दी जो इस डैमेजिंग जो एनवायरनमेंट है उससे बचाने के लिए आपके बालों की बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। इसके अलावा तीसरा टिप जो दोस्तों आपको हमेशा ध्यान रखना है वो ये कि अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्रायर ना लगाएं, क्योंकि बारिश के मौसम में जब बाल ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ड्राई एंड डिहाइड्रेटेड हो जाता है और उस समय पर जब आप अपने बालों को सुखाने के लिए ड्रायर लगाते हो तो बाल और भी ज़्यादा फ्रीजी हो जाता है। सो मेक श्योर कि ड्रायर का इस्तेमाल आप ना करें। सो दोस्तों ये तीनों टिप्स अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि आपके बाल इस बारिश में ना झड़ेंगे और ना ही आपकी स्कैल्प में कोई प्रॉब्लम होने वाली है। मेक श्योर कि इन्हें ज़रूर ट्राई करें। अपना फीडबैक हमें कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर दें। आपका फीडबैक हमें मदद करता है हमारे वीडियोस की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए और आपके लिए बेहतरीन DIY content create करने के लिए। आपका प्यार आप हमें ऐसे ही देते रहेंगे, इसी आशा के साथ आपसे अलविदा लेता आपका knowledge friend doctor Manoj. Thank you so much, bye bye, love you all.